ED के आला सूत्रों ने एनडीटीवी से कहा कि आतिशी झूठ बोल रही हैं, उन पर ED कार्रवाई कर सकती है। ED के आला सूत्रों का कहना है कि आतिशी द्वारा लगाए गए आरोप निराधार और दुर्भावनापूर्ण हैं। कुछ आरोपियों के सीसीटीवी फुटेज हटाने से जुड़े आरोप बिल्कुल झूठे हैं। आरोपियों के सभी बयान सीसीटीवी पर दर्ज हैं। उनके फुटेज आरोपियों को भी दिए गए और कोर्ट को भी। पहले सिर्फ वीडियो में सीसीटीवी रिकॉर्डिंग होती थी। हमारे सहयोगी मुकेश हमारे साथ हैं। मुकेश, कितने गंभीर आरोप आपकी तरफ से लगाए गए ED पर और ED ने अपनी सफाई दी है, कितनी पुख्ता सफाई है ED की?
देखिए, इसमें जो एक सबसे बड़ी बात है, जो आरोप है आतिशी का, उसमें ये कहा गया है कि ED ने कई आरोपियों के जो बयान हैं वो सीसीटीवी फुटेज में रिकॉर्ड किए थे, लेकिन उनके ऑडियो गायब कर दिए और जो कोर्ट में नहीं सौंपे हैं। इस पर ED ने एक महत्वपूर्ण जानकारी दी है। ED ने कहा है कि जो ED है वो एक प्रोफेशनल एजेंसी है और अब तक सैकड़ों लोगों के बयान दर्ज कर चुकी है। ये सभी बयान सीसीटीवी कैमरों के सामने दर्ज होते हैं, जिसका फुटेज ज़रूरत पड़ने पर जो आरोपी हैं उनको देते हैं और साथ में जहां पर इस मामले का ट्रायल होता है उस कोर्ट में भी ये पूरा फुटेज देते हैं। लेकिन अक्टूबर 2023 के पहले जो ED ऑफिस में कैमरे लगे हुए थे उनमें ऑडियो रिकॉर्डिंग की सुविधा नहीं थी। अक्टूबर 2023 में जो नए कैमरे लगे हैं उनमें जो सीसीटीवी फुटेज है उसके साथ में ऑडियो रिकॉर्डिंग भी होती है और स्टोर करने की क्षमता, जो फुटेज लेते हैं वो लोग रिकॉर्ड करते हैं, उसको स्टोर करने की क्षमता बहुत ज़्यादा है। तो 2023 अक्टूबर में जो नए कैमरे लगे हैं उस कैमरे, उन कैमरों के लगने के बाद संजय सिंह का बयान दर्ज हुआ जो कि शराब पॉलिसी में गिरफ्तार हुए हैं, उनका ऑडियो रिकॉर्डिंग और वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों है। और बाकी के जो आरोपी अरेस्ट हुए हैं अलग अलग केसों में उनका बयान दर्ज हुआ, उनके भी ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों हैं और ये सारी चीज़ें कोर्ट की जानकारी में हैं, कोर्ट को ये सारी चीज़ें दी गई हैं। तो ED के मुताबिक अक्टूबर दो हज़ार दो हज़ार तेईस के पहले जिन लोगों के बयान दर्ज हुए हैं तब ED दफ्तर में जो कैमरे लगे थे उन कैमरों में ऑडियो रिकॉर्डिंग की सुविधा नहीं थी, केवल वीडियो रिकॉर्डिंग की सुविधा थी और सभी आरोपियों के जो वीडियो रिकॉर्डिंग में बयान दर्ज हुए हैं वो उनके पास है, कोई बयान डिलीट नहीं किया गया है। 2023 अक्टूबर के बाद जो बयान दर्ज हुए हैं उन सबकी ऑडियो रिकॉर्डिंग है। तो ऐसे में आतिशी के आरोप बिल्कुल गलत साबित होते हैं और ED का कहना यह है कि वो इस पूरे मामले में बहुत गंभीर है और काफ़ी गंभीरता से इस पूरे मामले में जिन लोगों ने आरोप लगाए हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने जा रही है, लीगल एक्शन लेने जा रही है। जी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुकेश इस पूरी जानकारी के लिए। तो ED का कहना है कि ये आरोप बिल्कुल गलत हैं और इस सिलसिले में वो आतिशी पर कार्रवाई कर सकती है। उधर आपका कहना है कि उसके जो आरोप हैं बिल्कुल पुख्ता हैं।